सभी को नमस्कार। आज वन के मार्ग में इसके प्रश्न अभ्यास करेंगे। तो यह कविता जो है इसके हम पहले प्रश्न से शुरू करते हैं। यहाँ पर आप देखो, पहला प्रश्न हमारा आ रहा है कि प्रथम सवैया में कवि ने राम सीता के कौन से प्रसंग का वर्णन किया है। जिनको प्रश्न का जवाब आता है वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर मुझे बताना। और हमारा यहाँ पर जवाब है कि प्रथम सवैया में कवि ने राम सीता के वन गमन का प्रसंग का वर्णन किया है। जब वो वन में गए थे उसके प्रसंग को बताया है। कौन गया था वन में? राम और सीता जी के साथ लक्ष्मण भी गए थे। तो उसके प्रसंग को इस सवैया में कवि ने बताया है। दूसरा हमारा प्रश्न आता है कि वन के मार्ग में सीता को होने वाली कठिनाइयों को बताइए। सीता को क्या क्या कठिनाइयाँ हुई थी? आप सभी को पता है कि वन के मार्ग में जाते हुए सीता थक गई, उनके माथे से पसीना बहने लगा, उनके होंठ सूख गए और वन के मार्ग में चलते चलते उनके पाँव में कांटे चुभने लगे। रास्ते में क्या था? कांटे थे, क्योंकि वन घना वन था तो का मार्ग में उनके कांटे चुभने लग गए थे। इस तरह से उन्हें वन के मार्ग में ये कई सारी कठिनाइयाँ आई थी। उसके बाद हमारा प्रश्न आता है कि सीता की आतुरता देखकर राम की क्या प्रतिक्रिया हुई। सीता की आतुरता को देखकर श्री राम व्याकुल हो उठते हैं। व्याकुल होना क्या होता है? बेचैन होना। तो सीता को थका और प्यासा देखकर उनकी आंखों से आंसू बहने लगते हैं। आंखों से क्या? आंसू बहने लगते हैं और वह परेशान हो जाते हैं बहुत। उनका मुंह ऐसे हो जाता है परेशानी से, उतर जाता है मुंह, तो परेशान हो जाते हैं और आंखों से पानी बहने लगता है। और इतना परेशान उठते हैं, सीता को इतना कष्ट उनके कारण झेलना पड़ा, ये सोच करके उनकी आंखों से आंसुओं की धारा बहने लगती है और उन्हें आंसू आ जाते हैं। वो ये सोचते हैं कि सीता जी उनके कारण परेशान हुई हैं। नेक्स्ट हमारा प्रश्न आ जाता है कि राम बैठकर देर तक कांटे क्यों निकालते रहे। राम से सीता की व्याकुलता देखी नहीं जा रही थी। लक्ष्मण पानी की तलाश में गए हुए थे, इसलिए जब तक लक्ष्मण लौट कर आते वे सीता की व्याकुलता को कम करना चाहते थे, इसलिए कई देर तक बैठकर पाँव के कांटे निकालते रहे, क्योंकि अभी उन्हें और भी चलना था।
फिर हमारा प्रश्न आ जाता है, सवैया के आधार पर बताओ कि दो कदम चलने के बाद सीता का ऐसा हाल क्यों हुआ? सीता राजा जनक की पुत्री थी, उनका जीवन राजमहलों में गुजरा था। इस प्रकार की कठिनाइयाँ उन्होंने कभी देखी ही नहीं थी, इसलिए अभ्यस्त न होने के कारण उनका ऐसा हाल हुआ। उन्हें अभ्यास नहीं था चलने का, प्रैक्टिस नहीं थी, इसलिए उनका ऐसा हाल हुआ। सभी बच्चे मात्राओं का विशेष ध्यान रखेंगे। अगर आपकी मात्रा गलत होती है तो आपके मार्क्स जाने का भय होता है एग्जाम में, तो यहाँ पर हम जरूर ये बात ध्यान रखिएगा। अभी देखो, धरी धीर दय का क्या आशय है? इस पंक्ति का आशय है धैर्य धारण करना। धरी धीर यानी धैर्य धारण करो। सीता वन मार्ग में चलते हुए राम का साथ देते हुए, तकलीफों को सहते हुए मन ही मन स्वयं को धीरज बंधा रही थी, खुद को हिम्मत दे रही थी, धीरज दे रही थी। धीरज का तात्पर्य होता है धैर्य देना, खुद को वो धैर्य दे रही थी। उसके बाद यहाँ पर आ जाइए, देखिए वन का मार्ग कठिनाइयों से भरा होता है। वन की क्या क्या कठिनाइयाँ वो बताई हैं। यहाँ देखो सभी उसकी कठिनाइयाँ बताई हैं। इसके बाद हम करेंगे भाषा की बात। तो भाषा की बात में लखी देख कर धरी धीर धरी रख कर पहुंची पहुंच कर जानी जानकर। ऊपर के शब्दों में आप अर्थ ध्यान से देखो। लखी यानी देख कर, धरी यानी रख कर। जिस हिंदी में जिस उद्देश्य के लिए हम क्रिया में कर जोड़ देते हैं, यहाँ पर कर हमने जोड़ा है ना, रख प्लस कर, तो ये हमने कर इसमें जोड़ा है। उसी के लिए अवधि में क्रिया में ई को भी जोड़ दिया जाता है। जैसे अवधि में बैठी, बैठ कर, बैठी और हिंदी में बैठ कर तुम्हारी भाषा या बोली में क्या होता है, अपनी भाषा के ऐसे शब्द बताना। यहाँ देखो बैठ कर बैठी, इसको कैसे बदल दिया, ई लगा दिया यहाँ पर। बैठी मतलब बैठ कर, अब इसका मतलब बदल गया ना, ये बोली में लिखा है, तो इसलिए इसी तरह के ये शब्द भी हैं, देख कर लखी। तो ऐसे बोली कैसे बदल जाती है आप भी बताना, और छह शब्द आप लिख करके दिखा सकते हो। यदि आप चाहते हो तो स्क्रीनशॉट लेकर के मुझे अपनी वर्कशीट का WhatsApp group में भी सेंड कर सकते हो, वहाँ मैं देख लूँगी आपने क्या बताया है। तो यहाँ देखो फिर हमारा प्रश्न आ जाता है, अपनी मातृभाषा के छह शब्द आपको इस तरह से लेख देख करके लिखने हैं, आपको समझ करके ये लिखना है। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching.